तो देख सकते हो हमें यहाँ पे 16 वोल्ट आउटपुट मिल रहा है। सो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। मेरा नाम है Rudra, आप देख रहे हो Rudra experiment. तो मेरे पास एक बारह जीरो बारह का transformer है जो कि दो एम्पियर का है। इसका यूज़ करके मैं बारह वोल्ट का एक चार्जर बनाने वाला हूँ जिससे आप कुछ भी चला सकते हो। तो यहाँ पे जो बीच वाला वायर है वो ग्राउंड का है और दोनों इसमें बारह वोल्ट आते हैं येलो वाले में। एक ग्रीन और एक येलो वायर ले सकते हैं। तो इसको हम फिट करेंगे अब लकड़ी के टुकड़े पे। तो मैंने यहाँ लकड़ी का टुकड़ा ले लिया है और इसको हम इसमें फिट करेंगे। तो फिट करने के लिए सबसे पहले इसमें हम छेद करना पड़ेगा। तो छेद करने के लिए भाई हमारे पास ड्रिल मशीन तो है नहीं, तो हम देसी जुगाड़ लाएंगे। तो मैंने यहाँ पे पहले छेद कर लिया कील की मदद से और उसके बाद मैं इसको अंदर स्क्रू लगा दूंगा। तो यहाँ फटाफट से मैं इसके अंदर स्क्रू लगा दे रहा हूँ। तो मैं दोनों साइड स्क्रू लगा दूंगा, इस साइड भी लगा देता हूँ। तो फटाफट से मैं इसके अंदर स्क्रू लगा दे रहा हूँ। तब तक आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। तो फटाफट से मैं इसके अंदर स्क्रू लगा देता हूँ। मैंने स्क्रू लगा दिया है, देख सकते हो। और उसके बाद देख सकते हो कुछ इस तरह से दिख रहा है, काफ़ी मजबूत हो चुका है। तो इसके बाद हम लेंगे डाइबोर्ड। तो मेरे पास यहाँ पे तीन तरह के डाइबोर्ड हैं। तो ये देख सकते हो चौवन जीरो आठ I N चौवन जीरो आठ डाइबोर्ड ही है। और यहाँ पे मेरे एक चार हज़ार सात यहाँ पे देख सकते हो ये वाला चार हज़ार सात है। और यहाँ पे देख सकते हो सिक्स ए। यहाँ पे मेरे पास तीन तरह के डाइबोर्ड हैं। तो आप अगर आपका transformer एक एम्पियर से कम का है या एक एम्पियर का है तो आप चार हज़ार सात लगा लेना। और अगर दो से पाँच एम्पियर के बीच में है तो आप चौवन जीरो आठ लगा लेना। और अगर छः एम्पियर से ज़्यादा का है तो आप ये वाला यूज़ कर सकते हो सिक्स ए डाइबोर्ड। तो अभी मैं इस वाले डाइबोर्ड का यूज़ करूँगा चौवन जीरो आठ का। आप भी हो सके तो इसका यूज़ करना, अगर आपको transformer के बारे में पता नहीं है कितने एम्पियर का है तो। तो यहाँ पे मैंने चार डाइबोर्ड ले लिया है। अब इसका बनाएंगे हम ब्रिज। तो ब्रिज बनाने के लिए यहाँ पे देख सकते हो एक डाइबोर्ड में दो पट्टियाँ होंगी, एक साइड थोड़े सफ़ेद होगा और एक साइड पूरा काला होगा। तो दोनों सफ़ेद वाली साइड को हम आपस में कनेक्ट कर देंगे, कुछ इस तरह से मोड़ देंगे। तो मैं फटाफट से इसको मोड़ दे रहा हूँ और इसको पिला से टाइट कर दूँगा। मैंने इसको देखो टाइट कर दिया है कुछ इस तरह से। और दूसरे वाले हम डाइबोर्ड को लेंगे और इसके जो दोनों ब्लैक साइड है उन दोनों ब्लैक साइड को आपस में कनेक्ट कर देंगे। तो फटाफट से मैं इसको भी कनेक्ट कर दे रहा हूँ और इसको मैं पिलास से टाइट कर दूँगा। तो मैं फटाफट से टाइट कर दे रहा हूँ पिलास से। और यहाँ पे देख सकते हो मैंने इस कुछ इस तरह से इसका कनेक्शन कर लिया है। एक साइड पट्टी वाली है, एक साइड बिना पट्टी वाली है। यहाँ पे देख सकते हो आप। और उसके बाद इन दोनों डाइबोर्ड को लेंगे और यहाँ पे हम इसको इस तरह से कनेक्ट कर देंगे, देख सकते हो। अब चाहे आप इसका उल्टा कर दो या ऐसे कर दो, आप इसको इस तरह से कनेक्ट कर देना। फटाफट से मैं भी इसको इस तरह से कनेक्ट कर दे रहा हूँ। तो फटाफट से इसको कनेक्ट कर देते हैं और इस साइड वाले को भी कनेक्ट कर देते हैं। तो मैंने यहाँ पे इस साइड को भी कनेक्ट कर दिया है लगभग लगभग। और देख सकते हो हमारा ये कंप्लीट हो चुका है ब्रिज बन के। और यहाँ पे आप काफ़ी अच्छे से देख सकते हो हमारे काफ़ी ब्रिज काफ़ी अच्छे से बन के तैयार हो चुका है। उसके बाद हमें चाहिए capacitor. तो मेरे पास इतने सारे capacitor हैं। तो यहाँ पे पैंतीस वोल्ट का भी है, पचास वोल्ट का भी है और पच्चीस वोल्ट का भी है। तो हमें अभी पच्चीस वोल्ट का यूज़ करेंगे, पच्चीस वोल्ट सैंतालीस सौ यू का। तो यहाँ पे देख सकते हो हम इस ब्रिज को लेंगे और यहाँ पे जो इसके वाइट साइड है जिसमें दोनों साइड वाइट है उसको हम मोड़ देंगे और जिधर दोनों ब्लैक साइड है उसको मोड़ देंगे। तो फटाफट से मैं इसको मोड़ दे रहा हूँ। और जो हमारा बचा दो साइड है वो transformer के वायर में कनेक्ट हो जाएगा।
तो यहाँ पे हम फटाफट से इसको हम capacitor में कनेक्ट कर तो यहाँ देख सकते हो capacitor में दो साइड होगा, एक में माइनस लिखा होगा और एक में कुछ नहीं लिखा होगा। तो जिधर माइनस का साइड है उधर जो हमने ब्रिज बनाया था उसमें जिधर दोनों काले साइड होंगे उसको कनेक्ट कर देना है। तो देख सकते हो यहाँ पर जो पट्टी वाली साइड है उधर कुछ नहीं है और यहाँ पे देख सकते हो जिधर दोनों काले साइड है उधर माइनस लिखा हुआ है। तो आपको कुछ इस तरह से कनेक्ट कर देना है। यहाँ पे देख सकते हो माइनस है तो इधर दोनों साइड काले वाले हैं और उसके बाद इसको हम यहाँ पर चिपका देंगे। तो मैं इसको फटाफट से चिपका दे रहा हूँ यहाँ पर। तो यहाँ मैंने इसको चिपका दिया है, देख सकते हो कुछ इस तरह से। और यहाँ पे मैंने एक पे टेप लगा दिया था और यहाँ पे दो वायर बचे हुए हैं हमारे पास। तो इस यहाँ पे मैं पहले सोल्डरिंग कर दे रहा हूँ वायरों पे और उसके बाद यहाँ पे हम वायर सोल्डिंग कर देंगे। तो transformer के दो वायर हैं, इसको आप यहाँ पे सोल्डिंग कर देना, कोई से भी वायर किसमें भी सोल्डिंग कर सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे मैंने इसको सोल्डरिंग कर दिया है, देख सकते हो। उसके बाद मैंने यहाँ पे दो वायर ले लिया है जिससे हम आउटपुट लेंगे। तो यहाँ पे मैं इसको माइनस प्लस देकर कनेक्ट कर दूँगा। ये दोनों सफ़ेद पट्टी वाली साइड है वो हमारा प्लस का साइन है, तो इधर हम प्लस का वायर कनेक्ट कर दूंगा। तो मैंने यहाँ प्लस का वायर कनेक्ट कर दिया है और जिधर दोनों काले वाले साइड है तो वहाँ पे मैं माइनस का वायर कनेक्ट कर दूंगा। तो देख सकते हो मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है वायर। और इसके बाद मैं यहाँ पे एक एलईडी लूँगा। तो मैंने इसमें वन ओम का रेजिस्टेंस लगा रखा है, वन हंड्रेड ओम का यहाँ पे। तो मैं इसको फटाफट से मैं कनेक्ट कर दे रहा हूँ। तो मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया इसको भी। और इसके बाद हमारे देख सकते हो यहाँ पे आगे का हिस्सा कंप्लीट हो चुका है इतना। तो इस वायर को मैं यहाँ पे चिपका दूँगा। तो फटाफट से इसको मैं भी चिपका देता हूँ यहाँ पे कुछ इस तरह से। तो मेरे पास अभी ग्लू गन नहीं है तो यहाँ पे मैं इसी तरह से चिपका रहा हूँ उसको। और यहाँ पे मैंने दो चिमटे लगा दिए हैं इसके अंदर माइनस प्लस देख के। और यहाँ पे देख सकते हो हमारे आगे का हिस्सा जो है वो कंप्लीट हो चुका है। और पीछे यहाँ पे इसको इनपुट देने के लिए मैंने यहाँ वायर ले लिया है और यहाँ मैंने आगे प्लग लगा दिया था। और इसको मैं फटाफट से इसके पीछे कनेक्ट कर दूँगा यहाँ पे दोनों वायरों को। और इसके अंदर मैं टेप लगा दूँगा ताकि हमें शॉर्ट सर्किट लगने का ख़तरा ना हो और हमें करंट लगने का भी ख़तरा ना हो। तो फटाफट से मैं इसके अंदर टेप लगा देता हूँ। तो इसमें मैंने टेप लगा दिया है, देख सकते हो। और दूसरे वाले में भी टेप लगा देते हैं फटाफट से। तो मैंने यहाँ दूसरे वाले में भी टेप लगा दिया है। तो ये देख सकते हो हमारा कंप्लीट हो चुका है। और यहाँ पे हम इसको चिपका देंगे। तो मैंने इसको यहाँ पे चिपका दिया है और हमारा बैटरी चार्जर बनकर तैयार हो चुका है। और आपको ये कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो देख सकते हो कुछ इस तरह से दिख रहा है हमारा बैटरी चार्जर। और इसके बाद हम इस, इसकी टेस्टिंग कर लेते हैं। तो देख सकते हो मैंने यहाँ पे मल्टीमीटर में डीसी वोल्ट सेट कर दिया है बीस वोल्ट पे। और यहाँ पे मैं रेड वाले वायर को कनेक्ट कर दे रहा हूँ और ब्लैक वाले वायर को यहाँ पे मैं कनेक्ट कर देता हूँ। तो देख सकते हो यहाँ पे हमारा सत्रह पॉइंट थ्री, यहाँ पे हमारा सोलह वोल्ट दिखा रहा है। वो थोड़ा बहुत कम ज़्यादा होता रहता है क्योंकि हमारे घर में वोल्टेज कम ज़्यादा आता रहता है उसके वजह से। और इस पर लोड पड़ेगा तो यहाँ पे ये बारह वोल्ट ऑटोमेटिक हो जाएगा। बारह वोल्ट का एग्जॉस्ट फ़ैन है तो इसको मैं चला के दिखा रहा हूँ आपको। तो यहाँ मैं इसको वायर कनेक्ट कर दे रहा हूँ। तो आप देख सकते हो इसकी आवाज़ कैसी है।
और ये कितना तेज़ चल रहा है आपको इसकी हवा से पता चल जा रहा होगा और आवाज़ से भी पता चल रहा होगा। अब इसको रखते हैं साइड में। मेरे पास ये यहाँ पे एक seven seven five D C motor है, इसको चला के देखते हैं ये कैसे वर्क करता है।
जो कुछ काफ़ी।
तो यहाँ पे देख सकते हो चलाने पे काफ़ी अच्छा वर्क कर रहा है। और इसके हम पंखे भी निकाल के चलाएंगे अभी। तो फ़ैन लगाने के बाद तो काफ़ी अच्छा वर्क कर रहा है, फ़ैन निकालने के बाद भी काफ़ी अच्छा चल रहा है। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में, तब तक के लिए Jai Hind Jai Bharat.